आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं हूं नीलेश और इस वीडियो कोर्स के वीडियो नंबर 68 में हम प्रैक्टिस करने वाले हैं कि किस प्रकार से हिंदी मैसेज को इंग्लिश अक्षरों से लिखा जाता है और पढ़ा जाता है। प्रैक्टिस का पहला सेंटेंस आपके सामने है। यहाँ पर हम इसे इंग्लिश अक्षरों से लिखेंगे क्योंकि सामान्यतः मैसेज में इसी मेथड का प्रयोग किया जाता है सिंपल रूप से मैसेज को लिखने और पढ़ने के लिए। इस वाक्य का पहला शब्द है एकदम का पहला अक्षर है ए, तो ए के लिए हम लिखते हैं इंग्लिश का अक्षर ई, फिर है क, क के लिए के, फिर है द, द के लिए डी, द के साथ अ की ध्वनि और इसलिए ए और म के लिए एम, एक दम। फिर शब्द सीधा में सी में स के लिए एस, बड़ी ई की मात्रा है तो डबल ई। सामान्यतः बोलचाल के शब्दों में आप बड़ी ई की मात्रा के लिए भी आई लिख सकते हैं क्योंकि दो अक्षर टाइप करने के बजाय एक अक्षर टाइप करना आसान होता है, बस सामने वाले को समझ में आना चाहिए। फिर है धा, तो ध के लिए डी एच और आ की मात्रा के लिए ई, सी धा। अगला शब्द रास्ता में रा के लिए आर, आ की मात्रा के लिए ए, फिर है आधा स, तो आधे स के लिए भी एस, फिर है ता, तो त के लिए टी, आ की मात्रा के लिए ए, रास्ता। फिर है है, तो है में ह के लिए एच, ह में है ए की मात्रा तो ए आई और बिंदी भी लगी है तो इसके लिए लिखेंगे एन। एकदम सीधा रास्ता है। अगला वाक्य पहले शब्द मुलाकात में मुंह पहला अक्षर और मुंह में म के लिए एम, छोटा ऊ की मात्रा है यहाँ पे तो छोटा ऊ की मात्रा के लिए यू, फिर है ला, तो ल के लिए एल, आ की मात्रा के लिए ए, फिर है का, तो क के लिए के, आ की मात्रा के लिए ए और त के लिए टी, फिर है का, तो क के लिए के, आ की मात्रा के लिए ए, के ए का। फिर शब्द समय में स के लिए एस, स के साथ अ की ध्वनि है इसलिए ए। फिर है म, म के लिए एम, म के साथ भी अ की ध्वनि हो रही है इसलिए ए। फिर है य, य के लिए वाई। फिर शब्द बता में ब के लिए बी, अ की ध्वनि है इसलिए ए, और ता में त के लिए टी, आ की मात्रा के लिए ए, बता। फिर शब्द दे में द के लिए डी, ए की मात्रा के लिए ई, दे। मुलाकात का समय बता दे। तो जैसे यहाँ पे ए अ की ध्वनि के लिए है और ये ए आ की मात्रा के लिए है, और इस समय में भी ए दोनों अ की ध्वनि के लिए है, तो हमें यहाँ पे कोई कंफ्यूजन नहीं हो रहा है कि ए अ की ध्वनि के लिए या फिर आ की मात्रा के लिए है, क्योंकि बार-बार पढ़ने से और लिखने से हमें अंदाज़ा हो जाता है कि ये शब्द क्या लिखा हुआ है।
यदि आप फुल कोर्स देखना चाहते हैं तो यहाँ चैनल के नाम पर क्लिक करें, जिससे आप चैनल पर पहुँच जाएंगे। जहाँ प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको कोर्सेज की लिस्ट मिल जाएगी, जिस पर क्लिक करके आपको कोर्स के सारे वीडियो क्रम से मिल जाएंगे।
अगला वाक्य का पहला शब्द तुम्हारा में तू में त के लिए टी, छोटा ऊ की मात्रा के लिए यू, आधे म के लिए एम, पूरा म भी होता तो भी एम ही लिखते। फिर है हा, तो ह के लिए एच, आ की मात्रा के लिए ए, फिर है रा, तो र के लिए आर, आ की मात्रा के लिए ए, तुम्हारा। फिर है राज में रा में र के लिए आर, आ की मात्रा के लिए ए, तो यहाँ पे आ की मात्रा पे जोर देते हैं राज, तो आ की मात्रा के लिए डबल ए लिखेंगे। तो इस प्रकार कुछ शब्द में आ का उच्चारण अधिक होता है या जोर देते हैं तो वहाँ पे हम ए के बजाय डबल ए का प्रयोग करते हैं। और कुछ शब्द जो कि आ से शुरू होते हैं, आ अक्षर से, वहाँ पर भी हम डबल ए लिखते हैं। फिर है ज, तो इसके लिए लिखते हैं हम जेड। ये ज है जिसमें नीचे बिंदी लगी है, उसके लिए जेड लिखते हैं। अगला शब्द है उजागर। उजागर में जो छोटा ऊ है उसके लिए हम लिखेंगे यू, और छोटा ऊ की मात्रा होती है तो भी यू ही लिखते हैं, मतलब मात्रा के लिए वही जो अक्षर के लिए लिखते हैं। फिर है जा, तो ज के लिए जे, आ की मात्रा के लिए ए, उजा। फिर है ग, ग के लिए जी, अ की ध्वनि के लिए ए और र के लिए आर.
फिर है शब्द हो, तो एच ह के लिए, ओ की मात्रा के लिए ओ, हो। फिर लिखा है जाएगा में जा, में ज के लिए जे, आ की मात्रा के लिए ए, फिर है ए, तो इंग्लिश में ए के लिए वाई ई लिखते हैं, जाएगा, आएगा, इस प्रकार के शब्दों में। फिर है गा, तो गा में ग के लिए जी, आ की मात्रा के लिए ए, जाएगा। तो इस प्रकार से आप भी कुछ वाक्य लें और खुद से प्रैक्टिस करें, क्योंकि प्रैक्टिस से ही आपको हिंदी अक्षरों के लिए जो इंग्लिश अक्षर आता है वो याद हो जाएंगे और इस प्रकार के शब्दों की स्पेलिंग भी इंग्लिश में क्या होती है वो भी याद हो जाएगी, क्योंकि प्रैक्टिस से ही आप बड़ी जल्दी और बड़ी आसानी से याद कर सकते हैं। वैसे नॉर्मली आप अक्षर के लिए इंग्लिश अक्षर याद करेंगे तो आपको याद नहीं होगा, आपके पढ़ने और लिखने में गलतियाँ होगी। अगला वाक्य, पहला शब्द लोग में पहला अक्षर है आपका लो, तो लो में ल के लिए एल, ओ की मात्रा के लिए ओ और ग के लिए जी, लोग। फिर शब्द कम, तो कम में क के लिए के, अ की ध्वनि के लिए ए और म के लिए एम, कम। फिर शब्द पढ़ में प के लिए पी, अ की ध्वनि के लिए ए और इस ड के लिए डी, पढ़। फिर शब्द है रहे में र के लिए आर, अ की ध्वनि के लिए ए और हे में ह के लिए एच, ह में है ए की मात्रा तो ए की मात्रा के लिखते हैं ई, रहे। फिर अंत में है थे, तो थे में थ के लिए टी एच, ए की मात्रा तो ए की मात्रा के लिए ई, थे। लोग कम पढ़ रहे थे। अगला वाक्य, पहला शब्द लोग, तो लोग को हम लिखते हैं एल के लिए, ओ की मात्रा के लिए ओ, ग के लिए जी, लोग। शब्द रात, तो रा आर ए रा और त के लिए टी, रात। भर में भ के लिए बी एच, अ की ध्वनि के लिए ए, र के लिए आर, भर।
फिर शब्द वही में व के लिए वी, अ की ध्वनि के लिए ए और ही में ह के लिए एच, ह में है छोट बड़ी ई की मात्रा परंतु आखिरी में है तो नॉर्मल शब्दों में है। हम अंत में यदि बड़ी ई की मात्रा हो तो बड़ी ई की मात्रा के लिए भी आई ही लिखते हैं, और यदि बिंदी लगी है तो इसके लिए हम लिखेंगे एन, वहीं। फिर लिखा है अंत में थे, तो थे में थ के लिए टी एच और थ में है ए की मात्रा तो ए की मात्रा के लिए ई, थे। लोग रात भर वहीं थे। अगला वाक्य, पहला शब्द अच्छी में अ के लिए ए, च के लिए सी एच और छी में छ छत्ते के लिए सी डबल एच और बड़ी ई की मात्रा है, आखिरी में है इसलिए आई लिखेंगे। फिर है शब्द बारिश में बा के लिए बी ए बा, री में र के लिए आर, छोटी ई की मात्रा के लिए आई और इस स के लिए एस एच, बारिश। फिर लिखा है की, तो की को लिखते हैं के आई की। फिर लिखा है उम्मीद में पहला अक्षर छोटा उ, तो छोटा उ के लिए भी यू लिखेंगे और छोटा उ की मात्रा के लिए भी यू ही लिखते हैं, मतलब अक्षर के लिए वही और मात्रा के लिए भी वही। फिर है आधा म, तो आधे म के लिए एम। फिर है पूरा म, तो पूरे के लिए भी एम ही लिखेंगे क्योंकि जो पूरे के लिए आता है वही आधे के लिए आता है। फिर है बड़ी ई की मात्रा, तो बड़ी ई की मात्रा के लिए डबल ई और द, तो द के लिए डी, उम्मीद। फिर अंत में है आपका है, तो है को लिखते हैं ह के लिए एच, ए की मात्रा के लिए ए आई और बिंदी के लिए एन। अच्छी बारिश की उम्मीद है।
यदि आप इसी प्रकार की वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, बनने वाली बेल बटन को क्लिक करें, ऑल पर क्लिक करें, जिससे आपको आने वाले नए वीडियो नोटिफिकेशन के साथ मिलते रहेंगे और आप सीखते रहेंगे। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो यहाँ क्लिक करके लाइक करें, इस बटन पर क्लिक करके दोस्तों के साथ शेयर करें, आप भी सीखें, सभी सीखें। Thank you for watching.